ओम नमः शिवाय। दोस्तों, बुधवार के दिन जरूर करें यह एक काम, बदल जाएगी किस्मत। जो मांगोगे तुरंत इच्छा होगी पूरी। दोस्तों, भगवान श्री गणेश रिद्धि सिद्धि के दाता है, शुभ लाभ के प्रदाता है, विघ्न हरता है, संकट नाशक है। किसी भी प्रकार की बाधाएं हो, किसी भी प्रकार का संकट हो, किसी भी प्रकार की बाधाएं अगर हमारे काम में आ रही हो और भगवान गणेश की आराधना अगर हम सच्चे मन से करें, बहुत ही शीघ्र हमारी बाधाएं दूर हो जाती है और सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि भगवान श्री गणेश की पूजा कैसे करें, जिससे कि भगवान श्री गणेश की कृपा हमें प्राप्त हो। लेकिन इसके पहले रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करिएगा। दोस्तों, भगवान श्री गणेश सभी प्रकार के सुखों को देने वाले देवता है। सभी प्रकार के विघ्नों को दूर करके, संकटों को दूर करके हमारे जीवन को सुखमय बनाने वाले हैं। अगर हम इनकी पूजा सच्चे मन से, विधि विधान से करें तो कुबेर के समान धनवान बना देते हैं भगवान गणेश जी। भगवान गणेश की कृपा प्राप्त करने के लिए हमें इनकी पूजा आराधना सच्चे मन से करनी चाहिए। लेकिन हमें पूजा कैसी करनी चाहिए, भगवान श्री गणेश को कैसे प्रसन्न करें, इसी के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। बहुत छोटे-छोटे और सरल उपाय जिन्हें आप अपनाकर जीवन को सुखमय बना सकते हैं और गणेश भगवान को प्रसन्न कर सकते हैं, तो आपके जीवन में आने वाला हर संकट दूर हो जाता है। शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है, धन और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, यश और मान प्रतिष्ठा समाज में प्राप्त होती है, आपकी कीर्ति में वृद्धि होती है। जैसे कि परिवार में, समाज में, हर जगह आपको मान प्रतिष्ठा प्राप्त होती है। बुधवार के दिन कौन से उपाय करें ताकि भगवान गणेश जी आपके ऊपर अति शीघ्र प्रसन्न हो, ये आज हम आपको बताएंगे, इसलिए वीडियो को पूरी अवश्य देखना। दोस्तों, भगवान श्री गणेश सर्वप्रथम पूज्य देवता है। इनकी कृपा जिस मनुष्य के ऊपर हो जाए वह कुबेर के समान धनवान हो जाता है। अगर भगवान गणेश की कृपा प्राप्त हो जाए और हम पर प्रसन्न हो जाए भगवान गणेश, और हम इन्हें प्रसन्न कर ले। भगवान गणेश को तो हमारी कोई भी मनोकामना अधूरी नहीं रहती, सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। भगवान गणेश प्रथम पूज्य देवता है। देवताओं में सर्वप्रथम पूजा इनकी होती है। कोई भी शुभ कार्य होता है तो हम सर्वप्रथम भगवान गणेश की पूजा करते हैं। प्रातःकाल जब हम उठते हैं तो सर्वप्रथम भगवान श्री गणेश का स्मरण करना चाहिए। जब हम पंच देवताओं का स्मरण करते हैं, अब पंचदेव कौन-कौन से देव होते हैं हम आपको बताते हैं। पंचदेव होते हैं भगवान श्री गणेश, श्री हरि विष्णु, भगवान शिव, माता दुर्गा और सूर्य भगवान। ये पांच देवता जो है, इनका स्मरण हमें प्रत्येक दिन प्रातःकाल उठते ही करना चाहिए। और अगर हम किसी दिन ना कर सके तो बुधवार के दिन जरूर करें। अगर हम प्रतिदिन उठते ही प्रातःकाल इनका स्मरण करें तो हमारे जीवन में आने वाले कितने ही संकट स्वतः ही दूर हो जाते हैं, दिन शुभ हो जाता है। सर्वप्रथम भगवान गणेश का स्मरण करने से हर कार्य निर्विघ्न रूप से पूर्ण होता है। इसलिए सर्वप्रथम उठकर हमें भगवान श्री गणेश का मन ही मन में स्मरण करना चाहिए और ओम गम गणपतये नमः इस मंत्र का जाप 21 बार आप अवश्य करें तो शुभ फल की प्राप्ति होती है, पूरा दिन शुभ जाता है। दोस्तों, इस तरह अगर आप बुधवार के दिन अगर आप कुछ विशेष उपाय करें तो भगवान गणेश आपके ऊपर अतिशीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। वैसे तो हम प्रतिदिन पूजा करते हैं भगवान श्री गणेश की, लेकिन भगवान श्री गणेश का जो सबसे प्रिय दिन होता है वो होता है बुधवार का दिन। जी हाँ, बुधवार के दिन भगवान श्री गणेश की विशेष रूप से पूजा करनी चाहिए। उनकी प्रिय वस्तुएं उन्हें अर्पित करना चाहिए। बुधवार का दिन भगवान गणेश की कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत ही खास दिन माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि बुधवार के दिन अगर आप भगवान गणेश को प्रसन्न कर ले, छोटे-छोटे उपाय करके प्रसन्न कर ले, तो अतिशीघ्र आपकी हर मनोकामना पूर्ण होती है और अपने भक्तों के सभी अमंगल और संकटों को दूर कर देते हैं भगवान श्री गणेश और सुख समृद्धि प्रदान करते हैं, क्योंकि ये शुभ लाभ के प्रदाता कहे जाते हैं। इनके पूजन में आप इनकी प्रिय वस्तुएं जरूर अर्पित करें, इनके नामों का स्मरण करें तो ये आपके सारे दुख तकलीफ स्वतः दूर कर देते हैं।
और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, वैसे तो प्रत्येक दिन भगवान श्री गणेश की पूजा करनी चाहिए, लेकिन बुधवार के दिन भगवान श्री गणेश का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। बुधवार का दिन भगवान श्री गणेश को समर्पित होता है। इस दिन भगवान श्री गणेश का पूजन करने से भगवान श्री गणेश के साथ साथ बुध ग्रह की भी कृपा प्राप्त होती है। भगवान श्री गणेश अपने भक्तों की सभी विघ्नों और बाधाओं को दूर कर देते हैं। दोस्तों, शास्त्रों में भगवान श्री गणेश को प्रसन्न करने के लिए कई उपाय बताए गए हैं। आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप भगवान श्री गणेश को कैसे प्रसन्न करें बुधवार के दिन, और साथ ही बताएंगे कि वह कौन सा एक काम करे बुधवार के दिन ताकि भगवान श्री गणेश आपका हर संकट, आपकी हर बाधा दूर करके आपकी सारी मनोकामना पूरी करे। सबसे पहले तो बुधवार के दिन जब आप उठे तो सबसे पहले तो बुधवार के दिन आप सूर्योदय के पहले उठे। उठने के बाद अपने मुख्य दरवाजे पर एक लोटा जल अवश्य डालें और इसके बाद आप आपके घर के जैसे रोजाना काम करते हैं वैसे करें। फिर नहा धो के भगवान श्री गणेश के मंदिर में एक दीपक आप जरूर जलाएं। भगवान श्री गणेश की असीम कृपा प्राप्त करने के लिए, गणेश भगवान को अतिशीघ्र प्रसन्न करने के लिए आप बुधवार के दिन दुर्वा जरूर अर्पित करें। दुर्वा एक प्रकार की घास होती है जो भगवान श्री गणेश को अति प्रिय है। भगवान श्री गणेश को प्रसन्न करने के लिए आपको बुधवार के दिन पाँच या ग्यारह या इक्कीस दुर्वा इन्हें पानी से अच्छी तरह धोकर साफ कर ले और इसके बाद और इन्हें पूजा में इस्तेमाल करने वाले कलावा से इन्हें बांधकर अब दुर्वा को भगवान श्री गणेश को अर्पित करें। दुर्वा भगवान श्री गणेश को आप गले में पहनाएं। दुर्वा को भगवान श्री गणेश के पैरों के पास चरणों में ना रखें। हमेशा दुर्वा को भगवान श्री गणेश को गले पे ही पहनाएं। भगवान श्री गणेश को आप बुधवार के दिन थोड़ा सा सिंदूर जरूर अर्पित करें। यह सिंदूर आपके सुख समृद्धि और धन को बढ़ाता है। भगवान श्री गणेश को बुधवार के दिन थोड़ा सा चावल, एक कटोरी चावल जरूर रखें। ध्यान रखें दोस्तों, एक छोटा सा उपाय जरूर करें। बुधवार के दिन अगर आप भगवान गणेश को साबुत चावल रखते हैं उनके चरणों के पास और थोड़ी सी हल्दी रखते हैं, हल्दी और चावल को थोड़ा सा जल से गीला करके और फिर आप इसे भगवान श्री गणेश के माथे पे लगाए और फिर आप इसी को थोड़ा सा ले जाकर अपने कीमती सामान जहां आपकी तिजोरी है, जहां पर आपका धन है, आपकी अलमारी है, वहां पर आप जाकर छिड़क दे, रख दे तो धन की कमी कभी नहीं होगी, धन बढ़ता चला जाएगा और आपके घर में सुख समृद्धि का वास होगा। तो भगवान श्री गणेश को आप दुर्वा जरूर अर्पित करें, चावल अर्पित करें बुधवार के दिन और भगवान श्री गणेश को थोड़ा सा सिंदूर अर्पित करें। गणेश भगवान को प्रसन्न करने के लिए इस दिन धनिया और गुड़ का भोग भी लगाए बुधवार के दिन तो अति शीघ्र भगवान श्री गणेश प्रसन्न होते हैं और हर इच्छाओं को पूरी करते हैं। तो दोस्तों, छोटे-छोटे उपाय अगर आप करते हैं, ये छोटे-छोटे कार्य अगर आप करते हैं तो भगवान श्री गणेश की अति शीघ्र कृपा आपके ऊपर प्राप्त होगी और आप सभी सुखों को प्राप्त करेंगे।